स्वागत है जी आप सबका Chatora Point के एक और नई वीडियो में।
भाई आज हम करने वाले हैं सबसे बड़ा Cheese Chilli Toast comparison.
सबसे बड़ा इसलिए कह रहे हैं जी क्योंकि हमने छह जगह से जो है ना Cheese Chilli Toast मंगवा लिया है और यहाँ पे जो है ना इंडियन ब्रांड से लेके बाहर के पंकज कौन कौन से
अमेरिका कनाडा तक की ब्रांड्स है। और भाई अब आपको ना एक एक करके सारे फूड की लुक दिखाएंगे, टेस्ट करेंगे और अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे।
और प्राइसिंग का भी जो है ना इसके अंदर बहुत बड़ा खेल होने वाला है जी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना। तो जी सबसे पहले जो है ना हम ओपन कर रहे हैं जी हमारे Chai Point के Cheese Chilli Toast को और आपको दिखाते हैं कि जी इसके अंदर किस तरीके का आया है यार। ये ना
और पैकेट देखो इतना बड़ा, जैसे पूरी फैमिली के लिए कुछ मंगवाया हो।
बिल्कुल बहुत बड़ा पैकेट दे दिया जी। साथ में ये हमने जो है ना एक्स्ट्रा कुछ जरा अपने पैसे बचाने के लिए
डिस्काउंट के लिए हमने बनाना चिप्स को ऐड करा था।
हाँ जी इनको तो साइड कर देते, इनका तो कोई रोल ही नहीं है। मेन जो हम मंगवाने जो मेन हमने मंगवाया है जी वो है जी Cheese Chilli toast और एक इसके अंदर सिंगल हमारा जो है ना टिश्यू पेपर निकला है जी, एक टोमेटो केचप आई है जी।
Cheese chilli toast tissue paper मिला है और एक टोमेटो केचप आई है।
तो आपको दिखाते हैं जी इसके अंदर Cheese Chilli Toast आया कैसा है। भाई ये तो ना बिल्कुल ही पंकज हाँ बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन सा लग रहा है और
डार्क ब्राउन सा लग रहा है कुछ ज़्यादा। अच्छा इसके अंदर ना ऊपर ये मसाले वगैरह हर्ब्स वगैरह ज़्यादा डले हुए हैं।
बहुत ज़्यादा डले हुए हैं जी और पीछे से बहुत हल्का सा टोस्ट हो रखा है और बहुत ना मैं सच्ची बात बताऊं देख के जो है ना बहुत ज़्यादा ऐसे जैसे दिल खुश होने वाली बात हो ना वो चीज़ नहीं लग रही है
हम्म। सही में। हाँ और चिली फ्लेक्स वगैरह इसके अंदर खुले डले हुए दिख रहे हैं साफ।
काफ़ी ज़्यादा। बाकी कैप्सिकम वगैरह टमाटो अनियन इसके साथ में होता ही है जी।
हम्म।
बहुत ज़्यादा वाव नहीं लग रहा लेकिन ठीक है जैसा भी है सही है। आपको नेक्स्ट दिखाते हैं जी। और जी नेक्स्ट जो हम आपको दिखा रहे हैं जी ये हमारा Cheese Chilli Toast आया है Café Coffee Day से। अगर आप बात करो ब्रांडिंग की तो
कुछ भी नहीं है, इनवॉइस के ऊपर बस नाम मेंशन है, अदरवाइज कुछ भी नहीं है।
बस यहाँ लिखा हुआ है जी Café Coffee Day. अदरवाइज जो है ना आपको कोई नहीं बता सकता कि ये कहाँ से आया है।
ये कहाँ से आया हुआ है।
अब खुल जा सिम सिम यार, ये टेपें ना इतनी ज़्यादा लगा देते हैं। चलो एक तरह से उनकी उनको भी अंदर भी प्लेन बॉक्स है जी।
अंदर भी प्लेन बॉक्स
और ये साथ में जो है फिर से हमने थोड़ा सा डिस्काउंट पाने के लिए ये किया है जी।
डिस्काउंट के लिए।
एक टिश्यू पेपर है। अच्छा यहाँ थोड़ी सी इनकी अपनी ब्रांडिंग कहाँ है, कोई कहाँ ये Cafe Coffee Day.
अच्छा यहाँ आगे भी ब्रांडिंग, ये रहा Cafe Coffee Day.
ठीक है जी। अब आपको दिखाते हैं आया किस तरीके का है। खुल जा सिम सिम, ये कहाँ से खुलेगा यार, बड़ा अजीबो गरीब डब्बा दिया है ये वाला इनका।
हम्म अच्छा ये रहा ना।
अच्छा ये रहा। <laughs> मैं कह रहा पता नहीं कहाँ से खुलेगा। टेप खोलते हैं जी और ये पुट्ठा खुल गया है। आपको लुक दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके की है जी।
हम्म।
ये तो यार उससे भी ज़्यादा जो है ना
उसके अंदर मसाले वगैरह कुछ ज़्यादा दिख रहे थे इसमें और थोड़े से कम हो गए बल्कि।
इसमें थोड़ा सा चीज़ नज़र आ रहा है, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है।
हाँ।
बाकी जो ऊपर है कैप्सिकम वगैरह है, हल्के फुल्के से हर्ब्स डले हुए हैं, टोस्ट।
मेन तो भाई टे, टेस्ट मैटर करता है कि टेस्ट किसका बढ़िया होगा।
हाँ ये बात तो है। और ये थोड़ा सा अच्छे से जो है ना टोस्ट कर रखा है, जो चीज़ अच्छी लग रही है।
हम्म।
इनको ना एक बार खाने से पहले हल्का हल्का सा, हाँ
माइक्रोवेव कर लेंगे थोड़ा सा वो हो जाए सॉफ्ट भी हो जाएगा।
बिल्कुल। तो जी दो इंडियन ब्रांड दिखाने के बाद डिसाइड किया जी कि अब आपको जो है ना जरा विदेशी कंपनी के जो है Cheese Chilli Toast दिखाया जाए भाई। और
और भाई ये ऐसी ब्रांड है जो अभी रिसेंटली इंडिया में आई है।
और ये है जी कैनेडियन ब्रांड है जी ये।
हम्म।
और खुलजा सिम सिम देखिए जी अब इसके अंदर किस तरीके से आया है। इन्होंने थोड़ी सी ब्रांडिंग जो है अच्छी कर रखी है, टिश्यू पेपर भी है और बॉक्स थोड़ा सा अच्छा बड़ा नज़र आ रहा है।
फोक आ गए दो टोमेटो केचप आ गई। हम्म।
और इसके अंदर अरे यार ये काफ़ी अच्छा लग रहा है भाई, वाकई में ही अच्छा लग रहा है।
लुक अच्छी है भाई। हम्म। कुछ डिफरेंट है।
थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा इसको और अच्छे से बॉक्स को खोल लेते हैं।
हम्म।
और अब देखिए जी आप इसकी लुक जो है ना काफ़ी काफ़ी अच्छी है।
लुक अच्छी लग रही है भाई।
और बीच में कट मार रखे हैं, चार उनको स्लाइस की तरह बना रखा है।
हाँ।
लेकिन यार ये भाई पीछे से टोस्ट नहीं किया।
अच्छा पीछे से टोस्ट नहीं किया बिल्कुल भी लग रहा है।
और ये ना ऐसा लग रहा है जैसे ब्रेड होती है ना, वाइट ब्रेड जो आती है, बस उसके ऊपर लगा के दे दिया है।
हाँ। हम्म।
चीज़ अच्छा नजर आ रहा है, दो तरीके का चीज़ यूज किया है इन्होंने।
और ये कोई डिप वगैरह कुछ लगी हुई है इसके ऊपर या क्या लगा हुआ है?
ये ये चीज़ है, दो तरीके का हो गया ना, एक मोज़रेला चीज़ हो गया, एक ये ऑरेंज वाला है।
ऑरेंज चीज़ है ये। हम्म।
और काफ़ी अच्छा लग रहा है जी। थोड़े बहुत हर्ब्स डले हुए हैं इस तरफ नज़र आ रहे हैं, बाकी तो जब टेस्ट करेंगे तो पता चलेगा।
हम्म।
साथ में इन्होंने एक हमें ये दो केचप दे दी है, Tim Hortons का ये कुछ कार्ड भी आया है थैंक यू वाला, ठीक है जी। और ये इनका टिश्यू पेपर, चलो जी इसको भी साइड रखते हैं। और अब आपको दिखाते हैं Chaayos का किस तरीके से आया है जी Cheese Chilli Toast टेन।
अब फिर आ गई जी इंडियन ब्रांड।
ये आ गया जी हमारा इंडियन ब्रांड। खोलते हैं जी इसको, ये टिश्यू पेपर,
बॉक्स आ गया बड़ा सा।
एक बॉक्स आ गया जी बड़ा सा, और इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी है। Chaayos किस तरीके का Cheese Chilli Toast दे रहा है, अरे वाह भाई वाह, ये तो कुछ ब्राउन ब्रेड के ऊपर लग रहा है यार, ये किस तरीके का आया है।
सही है भाई। हम्म।
और ना इसके खुलने में ना थोड़ी सी अजीब सी कुछ महक सी भी आई है,
हल्के हल्के से वो जैसे खट्टा टाइप के होते हैं ना खटास वाली।
हाँ खटास वाली कुछ उस तरीके की है जी। बाकी स्लाइस देख लो, अच्छा मल्टीग्रेन के ऊपर ना उन्होंने काफ़ी अच्छा चीज़ वगैरह लगा के दिया है जी।
अच्छा ये मल्टीग्रेन है। हम्म।
ऊपर अनियन के पीसेस नज़र आ रहे हैं, और मुझे तो लग रहा है थोड़ा पनीर वगैरह है कि चीज़ है, लग रहे हैं ना हल्के फुल्के, वो तो खाने में पता चलेगा।
पनीर के पीसेस लग रहे हैं हल्के हल्के। हाँ।
लेकिन इसके अंदर से ना सही बताऊं तो बहुत अजीब सी कोई महक आ रही है।
हम्म।
अब क्या है वो खाने में ना हो, कई बार पैकिंग जो गत्ते की है ना उसकी, हाँ क्योंकि गरम गरम पैक हो जाता है तो ये भी हो सकता है।
उससे भी आती है। हम्म।
बाकी टेस्ट करके बताएंगे ये आपको। ये बहुत ज़्यादा लाल लाल नहीं लग रहा,
लग रहा है सॉस वगैरह कुछ ज़्यादा ही लगी हुई लग रही है।
काफ़ी ज़्यादा लगी हुई है। चलो जी, और जी नेक्स्ट हमारा आया है जी Cafe Delhi Heights से। अब इन्होंने तो भेज दिया जी इस तरीके के बॉक्स में, जो कि अच्छा भी है क्योंकि
हम्म। इन्होंने कोई क, वो कैरी बैग वगैरह कुछ नहीं दिया ना?
कुछ भी नहीं दिया भाई साथ में। अच्छा ये कुछ ऊपर जो है ना वीबा कंपनी की भाई।
दो मस्टर्ड सॉस है और दो टमाटो केचअप्स हैं।
अब देखें जी किस तरीके का हमारा Cheese Chilli Toast आया है। ये तो इधर उधर भाग गया।
हम्म।
ये यार पिज़्ज़ा, ये नॉर्मल ब्रेड के ऊपर ही इन्होंने टोस्ट बना दिया यार। ये इन्होंने भी जो है ना ये ब्राउन ब्रेड यूज़ करी है जी, और ऊपर जो है चीज़ कैप्सिकम इस तरीके का तो घर में ही बन जाता है।
हाँ। इन्होंने थोड़ी सी वेजेस बस थोड़ी सी खुली डाली हुई है इसमें।
थोड़ी सी खुली तो डाली है बंगल, लेकिन हाँ आप चार पीस जो है ना उन्होंने मतलब सिंगल पीस ब्रेड दे दी है।
और ये सिंगल पीस ब्रेड है, वो आप देख लो जी। हम्म।
उसके ऊपर ढेर सारा चीज़ है, बेल पेपर्स वगैरह वाली वो डली हुई है, कैप्सिकम है।
हम्म।
चलो जी लास्ट हमारा कौन सा रह गया, Starbucks रह गया जी।
Starbucks.
इसको भी खोलते हैं जी और आपको दिखाते हैं इसके अंदर अब किस तरीके से आया है।
अब हम पहुंच गए जी इंडिया से अमेरिका।
ये सीधा हम अमेरिका पहुंच गए जी। लास्ट हमारा ये ब्रांड है टिश्यू पेपर, और ये भाई थोड़ी सी जो है ना अपनी अच्छी पैकेजिंग दिखाता है।
पैकेजिंग अच्छी हो गई। साथ में फोक आ गया, टोमेटो केचअप्स है, टिश्यू पेपर है।
अच्छा दोनों ही बाहर वाले डब्बों ने जो इंडिया से बाहर के ब्रांड है उन्होंने पैकेजिंग के ऊपर थोड़ा सा काम कर रखा है।
हम्म। काम कर रखा है।
बाकी इसको खोलते हैं जी, ये यहाँ से खुल गया और पैकिंग अभी भी बहुत अच्छी साफ़ सुथरी है। बहुत आराम से खोलेंगे इसको ज़रा। और ये आया जी ऊपर से भी पूरा फुल पैक्ड और फुल कलरफुल है यार, क्या ज़बरदस्त लग रहा है।
ये लग रहा है भाई कुछ अलग। हम्म।
ऊपर चीज़ वगैरह, और ये एक पीस नहीं है जी, ये हमने दो,
अच्छा इन्होंने ये भी सही किया, बीच में पेपर लगा के दिया है।
हाँ बीच में जो है ना बटर पेपर लगा के दिया है। और
पोर्शन साइज मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा इनका है।
अब सबसे अच्छा अब तक का ये लग रहा है।
हम्म।
बाकी आपको जो है ना एक साथ लगा के सबकी एक साथ लुक दिखाते हैं और फिर आप बताइएगा आपको सबसे बेस्ट कौन सा लग रहा है। तो जी ये है जी छह ब्रांड जिनसे हमने जो है ना सेम चीज मंगवाई है, Cheese Chilli Toast. आप देखो छह के छह का बनाने का तरीका जो है ना बिल्कुल अलग है। ये है जी हमारा
Cafe Delhi Heights से आया है जी ये वाला।
जी, और ये है जी Cafe Coffee Day से, और ये है जी Chai Point से, यहाँ पे आ गया जी Chaayos, ये आया जी Tim Hortons, और लास्ट हमारा Starbucks.
ये हाँ। Starbucks.
आप देखो छः के छः जो है ना बिल्कुल अलग अलग कलर के हैं, अलग अलग फ्लेवर, तो हम आपको खाने के बाद बताएंगे।
बाकी भी कमेंट करके बताना कि आपको लुक के अकॉर्डिंग सबसे बढ़िया कौन सा लग रहा है।
बिल्कुल। और भाई अब आ रही है जी फूड टेस्ट करने की, और सबसे पहले जी हम सबसे सस्ते से शुरुआत कर रहे हैं जो हमारा है जी Chai Point से, और
और ये आया जी एक सौ पैंतीस रुपये का।
एक सौ पैंतीस रुपये का जी। इसका टेस्ट आपको बताते हैं, स्वाद कैसा करे।
हम्म ठीक है,
मज़ा नहीं आया सही बताऊं तो, वाकई में कोई खास मज़ा नहीं आया इसको खा के। एक तो ना बहुत ज़्यादा ही चिली फ्लेक्स डली हुई है,
चिली फ्लेक्स ज़्यादा है, बाकी कोई ज़्यादा खास फ्लेवर नहीं आ रहा है किसी भी चीज़ के, चीज़ वगैरह का कुछ भी पता खास नहीं चल रहा।
खास पता नहीं चल रहा है, चीज़ का तो बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है।
हम्म
और जो चिली फ्लेक्स इतनी ज़्यादा डालने की वजह से ना उसकी थोड़ी सी कड़वाहट हो गई है, मज़ा नहीं आया यार। और प्राइस जो है इसका एक सौ पैंतीस रुपये, एक सौ पैंतीस रुपये के हिसाब से बिल्कुल भी वर्थ नहीं लग रहा है।
हाँ,
अब ना Cafe Coffee Day, अब इनका क्या प्राइस है आपको अभी बताते हैं, बाकी टेस्ट कैसा है वो भी बता देते हैं जी।
नेक्स्ट ट्राई करते हैं। ये प्राइस है जी वन थर्टी नाइन रुपीज़।
एक सौ उनतालीस, तो मतलब चार रुपये का तो फ़र्क हुआ, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है फ़र्क।
हम्म
तो टेस्ट करते हैं, आ जाओ। हम्म,
इसके अंदर गार्लिक का फ्लेवर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ रहा है।
गार्लिक का फ्लेवर बहुत अच्छा आ रहा है, ब्रेड प्रॉपर टोस्ट हो रखी है, और सबसे अच्छी बात चीज़ चिली जो इन्होंने नाम बोला है ना, चीज़ पता चल रहा है भाई दोनों चीज़ों का, चिली का भी फ्लेवर आ रहा है, चीज़ का भी फ्लेवर आ रहा है और गार्लिक का भी फ्लेवर आ रहा है।
हम्म फ्लेवर तो है। हम्म
तो तीनों का कॉम्बिनेशन जो है ना मिलकर बढ़िया मज़ेदार,
चार रुपये का फ़र्क है मगर टेस्ट में ना दोनों में बहुत फ़र्क है।
बहुत फ़र्क पड़ गया यार टेस्ट का। और ब्रेड भी जो है ना प्रॉपर टोस्ट हो रखी है बैक साइड से भी, तो बहुत अच्छी लग रही है, मज़ा आ गया।
हम्म ये चाय वगैरह के साथ, कॉफ़ी वगैरह के साथ खाने में ना मज़ा आएगा।
ये तो मैं रूखी खा जाऊँ, मुझे बहुत स्वाद लगी है ये।
हम्म
और जी अब बारी है जी Chaayos की जो है ना Cheese Chilli Toast की। और जब पंकज इसको गर्म करके लेकर आया ना भाई, तो मैंने इसको उठा के देखा क्या चीज़ फूल हुआ था। वो शॉर्ट जो है ना मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। सबसे ज़्यादा ना
अब ट्राई करके देखते हैं, चीज़ वगैरह इसमें सबसे ज़्यादा, तीनों में से सबसे ज़्यादा दिख रहा है इसमें।
बिल्कुल, और कलर भी जो है ना इसमें सबसे ज़्यादा स्ट्रांग आ रखा है।
और ब्रेड हो गई जी मल्टीग्रेन, पैसे बढ़े तो मल्टीग्रेन ब्रेड भी हो गई।
प्राइस इसका बाद में बताएंगे, पहले टेस्ट करते हैं, आ जाओ। हम्म, ऊपर टेस्ट अच्छा है, मल्टीग्रेन जो ब्रेड यूज़ कर रखी है उसका भी टेस्ट काफ़ी अच्छा लग रहा है।
टेस्ट तो अच्छा है भाई। हम्म
और चीज़ का ना पता तो चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा ना इसके अंदर टैंगी फ्लेवर ज़्यादा आ रहा है।
इसके अंदर कुछ सॉस वगैरह जो भी लगी ना, जो रेड रेड कलर का हो रहा है, उसके फ्लेवर सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
हम्म, थोड़ा सा प्याज है, कैप्सिकम वगैरह कुछ भी नहीं है, सिर्फ प्याज ही प्याज नज़र आ रहा है।
हम्म
और चीज़ ना इसके अंदर बस सिर्फ दो तरीके के कुछ अंदर नीचे भी देख रहा है, थोड़ा सा कुछ चीज़ वगैरह कुछ लगा रखा है।
हाँ,
तो ओवरऑल टेस्ट अच्छा है जी।
टेस्ट अच्छा है इसका।
प्राइस इसका अब हो गया है जी दो सौ नौ रुपये।
तो ठीक है, लेकिन मैं ईमानदारी से बताऊं अब तक सबसे बढ़िया जो इन तीनों में से लगी ना भाई, Cafe Coffee Day,
ठीक है। वो Cafe Coffee Day सही में उसके अंदर ना गार्लिक वगैरह का, चिली फ्लेक्स का, हर चीज़ के फ्लेवर अच्छे आ रहे थे।
बहुत अच्छा आ रहा था। ये मैं कहूँगा कि अच्छा है बिल्कुल।
ठीक है, बुरा नहीं है।
और जी फोर्थ जो है ना Cheese Chilli Toast जो है हम टेस्ट करने लगे हैं जी Tim Hortons का। यहाँ से जो है ना भाई प्राइस जरा कुछ ज़्यादा ही जो है,
इंडिया से कनाडा भी तो पहुंच गए अब हम।
हाँ ये तो है, फ्लाइट का भी खर्चा है ये हमसे ही निकालेंगे।
<laughs> वीज़ा वगैरह सब कुछ लगेगा।
चलो ठीक है जी। और इसमें भी ना मैं सही बताऊं चीज़ काफ़ी अच्छा है।
हम्म।
जब गरम किया था ना तो भाई बहुत ज़्यादा ही चीज़ नज़र आ रहा था।
ब्रेड कुछ अलग तरीके की लग रही है, बिल्कुल वाइट, पीछे से टोस्ट वगैरह कुछ भी ऐसे लग रहा है जैसे कुछ भी नहीं किया हुआ।
ज़्यादा गर्म होने की वजह से ना थोड़ा सा टिश्यू पेपर चिपक गया है, लेकिन भाई अब टेस्ट करके बताते हैं आपको ज़रा इसका टेस्ट कैसा है।
हम्म। इसके अंदर ना दो तरीके की चीज़ लगे होने से ना वो टैंगी फ्लेवर जो ऑरेंज चीज़ है ना उसके खटास वगैरह वो आ रहा है।
और थोड़ा सा बटरी फ्लेवर लग रहा है,
हम्म, हल्का हल्का सा जैसे ब्रेड के ऊपर ना टोस्ट कर रखा होता है ना वो।
थोड़ा सा मक्खन वगैरह काफ़ी अच्छा लगा रखा है, मतलब मक्खन लगा रखा है जो भी है बटर का जो टेस्ट आ रहा है ना वो बहुत अच्छा आ रहा है और
हम्म। हल्की हल्की सी खटास है इसके अंदर कुछ।
थोड़ा सा हट के फ्लेवर है, मुझे तो बहुत पसंद आया भाई।
हम्म। और इसका प्राइस है जी टू नाइन्टी नाइन रुपीज़।
अब बस यहाँ पे जो है ना चीज़ थोड़ी सी झटका देने वाली बात है, दो सौ निन्यानवे रुपये में आपको सिर्फ चार, देखा जाए तो एक ही ब्रेड का पीस है, उसको चार स्लाइस कर दी है।
हम्म। सिंगल पीस है। हम्म।
प्राइस ज़्यादा है लेकिन कुछ अलग खाना चाहते हो ना तो ज़रूर ट्राई करना, इसका टेस्ट बहुत डिफरेंट है।
टेस्ट अच्छा है। हम्म।
आपको आज की हमारी वीडियो भाई कंपैरिजन वाली कैसी लग रही है हमें कमेंट करके जो है ना ज़रूर बताना, क्योंकि ना यहाँ पे छः ब्रांड का एक ही चीज़ को बनाने का बिल्कुल अलग प्रोसीजर है और टेस्ट जो है ना सबका बिल्कुल अलग-अलग आ रहा है भाई।
भाई आपको घर बैठे पता चलेगा कि कौन सी कंपनी किस तरीके की देती है चीज़, बाकी आप डिसाइड कर सकते हो कि अब आपने कहाँ से खाना है।
ये है जी हमारा Starbucks, टेस्ट करते हैं, आ जाओ।
Starbucks.
बहुत लाइट मसाले हैं, चीज़ का बहुत अच्छे से पता चल रहा है, चिली फ्लेक्स का, चिली का बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा,
और इसके अंदर ना थोड़ा थोड़ा सा पिज्जे वाला फ्लेवर आ गया, जो हम अनियन कैप्सिकम वगैरह वाले खाते हैं ना।
क्योंकि इसके ऊपर ना काफ़ी चीज़ें डली हुई हैं।
हम्म।
चीज़ इसमें भी जो है ना दो तरीके का डला हुआ है, एक तो मोज़रेला चीज़ है, एक जो ये ऑरेंज वाला यहाँ पे भी डला हुआ था, ये ऑरेंज वाला इसमें भी है, काफ़ी अच्छे लेवल का डला हुआ है, और जिसकी वजह से थोड़ा सा टैंगी फ्लेवर आ रहा है।
हम्म। और इसमें भी है।
लेकिन ना ये थोड़ा सा स्पाइसी होता ना तो बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। इसका भी खाने में ना मज़ा बहुत आ रहा है। ब्रेड भी जो है ना पीछे से थोड़ी बहुत टोस्ट कर रखी है, ओवरऑल वेजिस के मामले में अब तक का सबसे बेस्ट है।
सही है, सबसे ज़्यादा वेजेस है। और मेरे को ऐसा लगता है कि ना इसके साथ ना सीजनिंग एक्स्ट्रा भी मिलनी चाहिए, ऑरिगेनो वगैरह या कुछ, कि बंदा अपने हिसाब से थोड़ा सा और फ्लेवर एनहेंस कर सके।
बिल्कुल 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 सही बात है। और जी इसका प्राइस जो है ना, इसका प्राइस है तीन सौ दस रुपये।
और भाई अब ट्राई करेंगे Cafe Delhi Heights की Cheese Chilli Toast.
Cheese Chilli Toast जी, और ये सबसे ज़्यादा महंगा है, सिंगल पीस ब्राउन ब्रेड का। टेस्ट करते हैं, थोड़ा सा हार्ड लगा है।
इसके अंदर ना सबसे ज़्यादा जो मेन फ्लेवर आ रहा है ना वो कैप्सिकम का आ रहा है। कैप्सिकम ज़रूरत से ज़्यादा डली हुई है इसके अंदर।
बेल पेपर्स जो है ना वो येलो वाली भी है, ग्रीन वाली भी है। चीज़ का फ्लेवर काफ़ी अच्छा पता चल रहा है, थोड़ा सा स्पाइसी खाने के बाद में पता चल रहा है।
हम्म
तो ओवरऑल अगर देखा जाए जो नाम है उसको जस्टिफाई तो ज़रूर कर रहा है।
हम्म
बाकी जी इसका प्राइस है तीन सौ पैंतीस रुपये। ये एक चा जिसके वो चार पीस आपको करके दे रहे हैं।
सिंगल पीस ब्रेड का। बाकी मेरे को ऐसा लगता है कि भाई घर के हिसाब से महंगा है। हाँ, अगर हम इसके रेस्टोरेंट में खा रहे होते, एक अच्छा डाइनिंग एक्सपीरियंस लें, क्योंकि इनके रेस्टोरेंट बहुत ज़्यादा बढ़िया फेमस है, तो वहाँ पे वर्थ है भाई।
बाकी जी ओवरऑल की बात अगर करें तो मैं आपको सही बताऊं तो मुझे अभी भी ना सबसे बेस्ट Café Coffee Day का जो है ना भाई Cheese Chilli Toast सबसे बढ़िया लगा है।
उसके अंदर ना गार्लिक का फ्लेवर सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर गार्लिक खाना पसंद है तो आपको वो सबसे ज़्यादा अच्छा लगेगा, अदरवाइज आप डिसअपॉइंट भी हो सकते हो।
बिल्कुल। और दूसरा भाई अगर इन तीनों में से बात करूँ जो थोड़े से महंगे ब्रांड है, Tim Hortons बहुत पसंद आया मुझे।
हम्म मेरे को Starbucks का इन दोनों में से ज़्यादा अच्छा लगा।
इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.